स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो यूपी गवर्नमेंट की जो free laptop and tablet scheme है, उसी के ऊपर जितने क्वेश्चन एंड आंसर आपके अभी तक दिमाग में आ रहे होंगे, उसी को लेके हमने एक ये वीडियो प्रिपेयर किया है। तो आपके जितने भी सवाल होंगे फ्री लैपटॉप या tablet स्कीम से रिलेटेड, वो आज इस वीडियो में हम आपका पूरा का पूरा क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। जैसे इस योजना की और भी कोई अपडेट आती है आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे सबसे पहले। इससे पहले भी आपने चैनल के दो वीडियोस देखे होंगे, आपने बहुत प्यार दिया उस वीडियो, दोनों वीडियो को। तो उसमें ही जितने क्वेश्चंस आए थे आपके, जितने भी डाउट उसी वीडियो में थे, उसी पे हमने ये वीडियो प्रिपेयर किया है, जिससे कि आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएं। तो एक एक करके हम लोग चलेंगे, एक दो तीन इस तरह से सीरियल में हम लोग जो मेन मेन आपके मन के क्वेश्चंस हैं, सवाल हैं, उसको हम लोग पूरा करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है, मान लीजिए आप पूछते हैं किसको मिलेगा सर, हम पास आउट हो गए क्या हमको मिलेगा? नहीं। तो जो करंट में आप पढ़ रहे हो, सपोज करो आपका जो सेशन है वो 2021-22 में आपकी स्टडी हो रही हो, मीन्स आप कोई ना कोई पढ़ाई कर रहे हो तो आप इसके पात्र हैं। अगर आप अभी 2021 में पास आउट हो गए हैं, आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं इस टाइम पे, घर पे हैं या कोई तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस योजना के पात्र नहीं हैं। जो भी करंट में बच्चा पढ़ रहा हो, 2021-22 सेशन हो, 2020-22 सेशन हो, 2021 से 24 सेशन हो, मतलब आप कोई 3 साल का कोर्स कर रहे हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, आप यूजी कर रहे हो, अब यूजी अगर कर रहे हैं तो यूजी के अंतर्गत आपका BA, BSc, BCom, B pharma वो सारा आ जाता है। आप पीजी कोर्स कर रहे हो, आप बीएड कर रहे हो, आप बीटीसी कर रहे हो, आप ITI कर रहे हो, आप पॉलीटेक्निक कर रहे हो, आप एनएम या जीएनएम का कोर्स कर रहे हो, आप और कोई डिप्लोमा या कौशल विकास का कोर्स कर रहे हो, तो आप जो tablet योजना है उसके पात्र हैं। लैपटॉप योजना के लिए आप पात्र नहीं हैं, tablet योजना के लिए आप पात्र हैं। जो लैपटॉप योजना है वो टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो मेरिटोरियस बच्चे हैं, जिनका 65% के ऊपर है, वो उनके लिए अलग से क्राइटेरिया फिक्स किया जाएगा, उनको लैपटॉप दिया जाना है। जिला स्तर पे वो कमेटी बनेगी अकॉर्डिंग टू मेरिट या जैसे भी है, उसका अभी कोई गाइडलाइन खास नहीं आया है, उसके हिसाब से वो डिसाइड किया जाएगा किसको लैपटॉप किसको किसको मिलना है। अप्रॉक्स 23 लाख या 25 लाख आप कह लीजिए लैपटॉप बांटे जाने हैं, 68 लाख से 1 करोड़ तक tablet बांटे जाने हैं। अब आता है सेकंड क्वेश्चन आपका कि हम यूपी से बाहर के हैं लेकिन यूपी में स्टडी कर रहे हैं तो हमको मिलेगा कि नहीं, या हम यूपी के हैं और हम यूपी से बाहर स्टडी कर रहे हैं तो हमको मिलेगा कि नहीं। नहीं, तो अगर आप यूपी में हैं, यूपी के रेजिडेंस में हैं और यूपी से स्टडी कर रहे हैं तभी आपको मिलेगा। यूपी से स्टडी कर रहे हो, ठीक, और यूपी के निवासी भी हों तो आपको मिलेगा। आप यूपी के हैं लेकिन आप पढ़ाई जाके एमपी या दिल्ली में कर रहे हैं तो आप इस योजना के पात्र नहीं हैं, ठीक। अब तीसरे क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं, जो तीसरा सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल था वो ये था कि लास्ट डेट क्या है इसकी।
लास्ट डेट क्या है। ठीक, तो लास्ट डेट इसकी क्या थी? कुछ लेटर में आपको मिला कि 8 नवंबर ही लास्ट डेट है। एक दिन किसी योजना की एक दिन लास्ट डेट नहीं होती है। फिर आया 12 नवंबर लास्ट डेट है, नहीं, 3 दिन में इतने सारे बच्चों के डेटे डेटा को फीड कर पाना, उस डेटा को प्रिपेयर करके उसको भेज पाना, आगे प्रोसेस कर पाना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि ऐसा डेटाबेस सिस्टम अभी तक बहुत ज़्यादा ऑनलाइन नहीं है जहां से सारे बच्चों की मेल आईडी या मोबाइल नंबर को लिया जा सके। बहुत सारे बच्चों के जो मोबाइल नंबर वो साइबर कैफ़े के नंबर पड़े होते हैं, बहुत सारे बच्चों के मोबाइल नंबर सेम सेम पड़े होते हैं 10 बच्चों के फॉर्म में। अगर ऐसी चीज़ यूनिवर्सिटी केस में और कहीं केस में है तो। तो अभी फिर आया 18 नवंबर लास्ट डेट है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, ना 8 नवंबर है, ना 12 नवंबर है, ना 18 नवंबर है। लास्ट डेट जैसा कुछ भी अभी इसमें नहीं है, क्योंकि ये योजना किसी एक फेज में नहीं कंप्लीट होने वाली है। एक फेज में अगर ये बांटना चाहेंगे ना तो पूरे बच्चों का डेटा पहुंच पाएगा, ना ही सही से लाभार्थी सेलेक्ट हो पाएंगे। कई बच्चों का दो बार रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, कोई कोई दो जगह से पढ़ाई कर रहा है, एक जगह से प्राइवेट एक जगह से रेगुलर वो ले लेगा, या कोई तीन जगह से कर रहा है, जो भी कर रहा है, इस तरह की चीज़ें होती हैं, आप लोगों को भी पता है। तो उसमें फिर वो एक खिचड़ी बन के रह जाएगी और वो चीज़ें फिर प्रॉपर वे में नहीं हो पाएंगी। तो ये योजना जो है ना, टोटल चलेगी 3 फेज में, जैसा अभी आया है एक न्यूज़पेपर में भी है, आपको यहाँ हम दिखा देते हैं। ये 3 फेज में पूरी योजना चलेगी। उस 3 फेज में क्या है, अभी जैसे फर्स्ट फेज का रजिस्ट्रेशन 18 तक मांगा गया, कितने बच्चों का आ गया, जिनका पेंडिंग है उनको और मौका दिया जाएगा, आप भी भेजिए, क्योंकि नवंबर एंड से योजना की शुरुआत हो रही है। नवंबर एंड में योजना ख़त्म नहीं हो रही है कि सभी को बंट गए ख़त्म, योजना ख़त्म हो गई, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसमें आपको पैनिक नहीं क्रिएट करना है, क्योंकि इसमें आपकी कोई, आपका इसमें कोई रोल ही नहीं है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप इसके लाभार्थी हैं, आपका इसमें कोई रोल नहीं है कि आपको फॉर्म भरना है, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, आपको फीस पे करनी, नहीं, कोई फीस पे नहीं करनी। कहीं कहीं कमेंट आया बच्चों का, हमारे यहाँ पाँच पाँच सौ रुपये लिए गए, बहुत ही गलत बात है वो, अगर लिए गए हैं पैसे तो। और अगर आप लोग जाके साइबर कैफ़े पैसे दे रहे हैं तो ये भी बहुत ही गलत बात है। इतने तो आप जागरूक बन जाओ कि जो योजना आ रही है उसके बारे में पता तो हो आपको कि आपको पैसे देने या नहीं देने हैं। आपके पास गूगल है, आपके पास हर चीज़ है, यूट्यूब है, प्लेटफॉर्म, आप वहाँ से पढ़ सकते हो, नॉलेज ले सकते हो। ऐसे किसी साइबर कैफ़े वाले का आप कैसे जाके दो सौ रुपये दे दोगे लो मेरा फॉर्म। आप क्लियरली डेली अगर पेपर में पढ़ रहे हो कि आपको फॉर्म अपने इंस्टीट्यूट के थ्रू ही, आपके कॉलेज, आपके स्कूल के थ्रू ही आपका डेटा आएगा, तो आप उसमें क्यों जा रहे हो हाँ हम अपना डेटा पहले से भिजवा देते हैं। कहाँ दे देगा साइबर कैफ़े वाला? क्या डायरेक्ट मुख्यमंत्री जी को दे देगा कि इस बच्चे को आप दीजिए? नहीं दे पाएगा वो। तो ये तीसरी चीज़ हो गई आपकी, ये योजना और भी फेजेज में चलेगी। ये सभी इंस्टीट्यूट, सभी यूनिवर्सिटीज़ को डेटा देना ही पड़ेगा, उन तक लेटर भी आएगा, उनको सभी एडमिटेड ट्रेनिंग का डेटा करंट सेशन का देना पड़ेगा। अब चाहे वो गूगल फॉर्म से लेके दें, चाहे आपसे ऑफलाइन फॉर्म भरवाएं, चाहे आपकी जो पोर्टल हो, उनका एडमिशन पोर्टल हो, वहाँ से वो डेटा उठा के दें हमारे यहाँ इतने ट्रेनिंग या इतने बच्चे या इतने स्टूडेंट एडमिटेड हैं। तो ये हो गया आपका तीसरा क्वेश्चन। अब हम आते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है एक, कि सर हम नीट की तैयारी कर रहे हैं या हम कोई तैयारी कर रहे हैं, हम इसके लिए पात्र होंगे कि नहीं। तो आप जो टेंथ एंड ट्वेल्थ पास किए हैं, ट्वेल्थ आप पास किए हैं, तो वो डेटा अगर कॉलेज से मांगा जाएगा कितने बच्चे ट्वेल्थ पास किए, उनका कितना नंबर आया, उसके अकॉर्डिंग जो लैपटॉप वाला योजना है उसमें आपका चयन हो सकता है। आप नीट या आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं लेकिन आपने ट्वेल्थ पास करके किया है, अगर ट्वेल्थ पास करके आप एक साल ड्रॉप किए हुए हैं तब तैयारी कर रहे हैं, एक साल आपका बीत चुका है, तो फिर चांसेस बहुत रेयर हैं कि आपको मिलेगा, फिर आप उसके पात्र नहीं हो पाएंगे। क्योंकि करंट में जो पास हुआ है, जो स्टडी कर रहा है, उसके लिए tablet योजना है और ये ये लैपटॉप योजना है, जिसपे कि कहीं भी ज़्यादा क्लियरिटी अभी आपको मिल नहीं रही होगी। हर जगह लैपटॉप tablet लैपटॉप tablet, हर बच्चा चाहता है उसको लैपटॉप मिले, तो ऐसा नहीं लैपटॉप सभी को नहीं मिल पाएगा। तो ये फोर्थ क्वेश्चन है कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वजह से पात्र हो पाएंगे, तो आप अपने कॉलेज में ज़रूर एक बार कॉन्टैक्ट करिएगा। अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। पांचवा जो सबसे ज़्यादा एक क्वेश्चन आ रहा था वो ये था, हाँ पांचवा क्वेश्चन ये था कि सर हमारे यहाँ फॉर्म भरे ही नहीं गए, हमारे यहाँ टीचर मना कर रहे हैं। तो देखिए फॉर्म सभी जगह अभी नहीं भरे गए, ऑफलाइन फॉर्म कहीं कहीं भरा गया है, ठीक, गूगल फॉर्म गूगल फॉर्म कहीं कहीं भरवाया गया है, ठीक, और कहीं पे direct portal से डेटा लेके एक एक्सेल सीट में फॉर्मेट बना के भेज दिया गया है। तो जहाँ पे अभी ये बोला जा रहा है कि हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो वहाँ पे भी जल्दी ही लेटर आ जाएगा और उनसे मांगा जाएगा कि आपके यहाँ जितने भी ट्रेनी हैं या जितने भी स्टूडेंट हैं उनका आप डेटा दो, जिससे कि उनको इस योजना में शामिल किया जा सके और जिला स्तर की जो कमेटी बने उसके पास पूरा डेटा आ जाए। तो ये जल्दी ही मांगा जाएगा, जहाँ पे गूगल फॉर्म से या जहाँ भी ऑफलाइन फॉर्म भराया गया अच्छी बात है, जहाँ पे नहीं भराया गया आप लोग अपने कॉलेज के कॉन्टैक्ट में रहिए और वहाँ से पता करते रहिए कि कब इस योजना पे क्या हो रहा है। अभी हमारे माननीय जो उप मुख्यमंत्री जी हैं, इन्होंने भी बयान दिया था कि इस योजना में पूरी पारदर्शिता के साथ और बहुत ही तेज़ी से इस पे काम हो रहा है। हम नवंबर के एंड से फर्स्ट फेज शुरुआत कर देंगे। आपने पेपर में भी देखा होगा कि 25 लाख का जो टेंडर है ना वो हो चुका है परचेजिंग का। तो फर्स्ट फेज में इतने बांट दिए जाएंगे, जो सेकेंड फेज होगा एंड फिर जो थर्ड फेज होगा उसके भी टेंडर निकल जाएंगे और उसमें भी जो बचे हुए कैंडिडेट होंगे उनको भी जिला स्तर की कमेटी के थ्रू मिलेगा। ये आपको मिलना ही मिलना है। तो ये आपके इंस्टीट्यूट की प्रॉब्लम है, उनको डेटा देना है, आपके कॉलेज को डेटा देना है, आपके डिग्री कॉलेज को डेटा देना है, आपका जो भी संस्थान है उसको डेटा देना है। इसमें आपका कोई रोल नहीं, आप कहीं जाके ऑनलाइन अप्लाई कर दोगे, क्योंकि ऑनलाइन अप्लाई करने जैसा अभी कहीं भी कोई भी लिंक नहीं आया है। अगर कोई कैफ़े वाला कोई भी आपको कमेंट कहीं से भी कहता है कि हम आपका फॉर्म भर देंगे, हम अप्लाई करा देंगे, आपको मिल जाएगा, तो उनके झांसे में आपको नहीं आना है।
तो उम्मीद करते हैं कि जितने भी आपके सवाल थे लैपटॉप योजना या tablet योजना से रिलेटेड, उनको हम इसमें आंसर कर पाए होंगे। अगर अभी भी आपका कोई सवाल बच जाता है तो प्लीज़ कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा, हम कमेंट में आपकी रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे, या अगर क्वेश्चन ज़्यादा आ जाएंगे तो हम उस पर भी एक क्लियरिटी के साथ वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। तो चैनल पे वीडियो अगर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, साथ ही दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कोई भी र्यूमर में मत पड़िए, र्यूमर मत फैलाइए। जो भी योजना है आपको भी पता है कि एक करोड़ लैपटॉप या एक करोड़ tablet आसान बात नहीं होती, इतनी जल्दी कहीं से मैन्युफैक्चर होके भी नहीं मिल जाएंगे, रखा नहीं होता किसी कंपनी के पास। प्रॉपरली ये फेज वाइज ही योजना चलेगी, एक फेज में कुछ परचेजिंग होगी, फिर कुछ परचेजिंग होगी। और इसमें जो और सुनने में आ रहा है, सबसे पहले जो tablet दिए जाने हैं वो बात ये हो रही जो डिग्री वाले बच्चे हैं, स्नातक और परास्नातक यानी यूजी एंड पीजी, पहले उनको tablet दिया जाए, देन उसके बाद आपका जो बाकी डिप्लोमा कोर्सेस हैं, ITI है, कौशल विकास है, उनको फिर इसमें शामिल किया जाए। उसके बाद जो है लैपटॉप योजना का भी बीच में वो किया जाएगा। तो ये आप फेज वाइज योजना चलेगी और इसकी लास्ट डेट अगर हम कहें तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो लेटर देखने को मिल रहा है, अट्ठारह नवंबर तक डेटा भेजने की बात हो रही है। तो फॉर्म अभी भी जमा हो रहे हैं, आप लोग अपने कॉलेज में कांटेक्ट करिए, फॉर्म भरिए, लेकिन कहीं भी आप किसी के बहलावे या बहकावे या फुसलावे में मत आइएगा कि वहाँ आप अपना एक जो आपकी कमाई होती, गाड़ी कमाई होती, जैसी भी हार्ड अर्न मनी होती है, उनको किसी के भी हाथ में फालतू मत दे दीजिए, सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये। Thank you very much. यही एक अपडेट देनी थी आपको इस चैनल पे।